कुलू जिला परिशर के सबागार में सांसतमंडी प्रतिभा सिंग के अधेक्स्ता में दिशा कमीटी की समिक्षन बैठक होई इस बैठक में विभ blossom विभागों के अधिकारियों और दिशा के सदस्यों ने भाग लिया बेठक में कुलू सदर के विधायक सुन्दर सिंग ठाकुर सहीट अने सदस्यों ने लोग निर्वान विभग और अने कई विभगों के अधिकारियों के लिए निती को लेकर आपत्ती जाहिर की. इस बैठक में सांसतमंडी प्रतिवा सिंग ने सभी विभागी अधिकारियों को केंद सरकार के विभिन योशनाओं को धरातल पर जल्द उताने के उचित दिशाने देश दिये बैठक में उपायुक्त कुलू आशुतो शगर्ग ने सभी विभागिये अर्थिकारियों को विभिन योशनाओं से संबंदित कारे की प्रगती को जल्द उपलब्द करवाने के भीनिट देश दिये इस दोरान सांसतमंडी प्रतिवासंग ने कहा कि हर तीन माहा के भी दिशा की समिक्षा बैठक का आयोशन किया जाता है जिसमें केंद सरकार दोरा चलाई जा रही विभिन योशनाओं की समिक्षा की जाती है उन्होंने भी अपने पने कई issues raise की है उन्होंने इन्होंने कहा कई कई जगा उन्होंने आपति भी जिताई की जहां काम नी हो रहा जहां विभाग उसको seriously नहीं ले रहा। उसमें भी उनको निर्देश दिये गया है कि आप इसको kindly pay attention और इस विभाग के सभी विभागों को कि अफसर जो यहां आए थे उनको भी निर्देश दिया गया कि आप लोग इस जो लोगों की ग्रीविंसे उसको ध्यान में रखते हुए उस कार्य को जल्दी से जल्दी करें अब कल काई इश्यू था एक जो पुली फुट पाथ बना था वो बै गया बारिश के कारण उसमें कुछ जानमाल का भी नुकसान हुआ है तो वो भी आज चर्चा का यहां पर हमने उस पर भी चर्चा की क्योंकि वो पीड़डी वे भाग को उसका मानिया वीरभदर सिंग जी पैसा भी देखे गए थे उसका शिला नयास भी करके गए थे हमने उनको पूछा कि क्यूंँ छे साल लगे छे साल में आपका यह पूल निर्मान का कार एक क्यों पूरा नी हो पाया तो कुछ कारण थे जो उन्होंने हमारे सामने रखे तो हमने उनको निर्देश दिये हैं कि जलदी से जलदी इस काम को किया जाए ऐसा तो जो गाइडलाइन आ रही उसके मताबिक अफसर सभी काम कर रहे हैं उन स्कीमों को धरातल पे पहुंचाने का भरसक प्रयास कर रहे हैं पर certain difficulties are there कहीं कहीं होता है कि कोई हलात ऐसे बन जाते हैं